झट से बहुत कुछ सीखना है, TRS clips hindi को सब्सक्राइब कीजिए। अगर कृष्णा की तंत्र उपासना करी तो जैसे हमने कहा कि नेचर आ जाता है उनका,
हाँ,
तो आप उनकी तरह बन जाते,
एक तरह से वो डिपेंड कर रहा है कि Krishna is one of the most complicated devatas.
क्योंकि अलग-अलग रूप है।
उनका बहुत बड़ा रूप है। उनका ज़्यादातर पूजा जो होता है नॉर्थ में वो है कि राधा कृष्ण स्वरूप में जो होता है उनका, और वृंदावन में है इत्यादि भगवान का जो रूप है, that is very bliss oriented. Krishna में वो जो आनंद का है, आनंद घना ये शब्द यूज होता है कृष्ण के ऊपर, उसमें एकदम ब्लिस का कंटेंट होता है, वो चीज़ आप में आ जाएगा और फिर आपको बहुत मस्त रहेंगे आप, दुनिया जाए बाहर में वही आता है भगवान का वो स्वरूप है।
<laughs>
लेकिन वही जो कुरुक्षेत्र में आता है वो स्वरूप भगवान का अलग है, ठीक है। और तो he is capable of all this various things. और आ, हाँ, अगर आपका and he is in fact एक कृष्ण भगवान मेरे हिसाब से वो ऐसे देवता है जो सबसे ज़्यादा टेस्ट करते हैं।
आपके मेंटर की तरह है।
हम्म, पर वो आ, उनका टेस्टिंग कुछ अलग ही लेवल का होता है, ठीक है। आपका लाइफ में पूरा जो है टोर्नेडो बना देगा वो पहले, तो कुछ भी आपका बाकी डिज़ायर वगैरह है, अगर if he really comes to your life, हाँ, एक पूजा तो हज़ारों लोग कर रहे हैं उनका, इतना पॉपुलर देवता है, पूरा इंडिया में हो रहा है, लेकिन एक है कि वो मैं, मैं जो भी बात कर रहा हूँ वो स्टेज के लिए बात कर रहा हूँ जो एकदम कनेक्शन बन गया है पूरा प्रॉपर वाला, वो डाउटफुल, हाँ हाँ मेरे साथ भी लग रहा है कुछ कुछ हो रहा है, वैसा नहीं, एकदम कोई डाउट नहीं है। और उसका, उसका टेस्ट कैसे होता है, एकदम सीधा सा टेस्ट है। कोई भी देवता आपके पास से भी गुजर गया ना, आपका माइंड को स्पिरिचुअल प्लेन में खींच के लेके चला जाएगा, और उसका लक्षण होगा कि आपका ध्यान एकदम केंद्रित हो जाएगा तुरंत। It is the first thing. बाकी मटेरियल बहुत अच्छा हो गया, ये हो गया, वो हो गया, कुछ फर्क नहीं पड़ता, वो कोई भी दे सकता है। बहुत सारे लोग हैं स्पिरिचुअल रेम, पॉजिटिव नेगेटिव सब वो सब कर सकते हैं, लेकिन ध्यान को आध्यात्मिक स्तर पे कोई नहीं लेके जा सकता बिना एक देवता के, किसी में वो पावर नहीं होता है। तो कृष्ण भी आपके पास, भगवान कृष्ण भी आपके पास आएंगे तो वो ऐसा अवस्था हो जाता है कि आप दुनिया को छोड़ने के लिए तैयार कुछ भी कर सकते हो, nothing matters, you just want to be with him. और कृष्ण उपासना का एक प्रधान तत्व ये होता है कि he is the only male, everybody else, all other souls are females. उनसे ज़्यादा he is Purushottama, is the greatest of Purusha. पुरुष तत्व ये होता है कि उसमें एक स्टिलनेस रहता है, सिंगुलरिटी, एक स्टिलनेस रहता है पुरुष में। जो स्टिलनेस ज़्यादा अपने शरीर और मन में ला सकता है, हैंडल कर सकता है, रख सकता है, प्रोजेक्ट कर सकता है, इंटीग्रेट कर सकता है, उसमें पुरुष तत्व उतना ज़्यादा है। दो ही पुरुष है पूरा यूनिवर्स में, एक है शंकर भगवान और एक है कृष्ण। कृष्ण वो पुरुष है जो दुनिया में आता है, अपना धर्म का काम भी करवा देता है सबसे, और जो है, और शंकर भगवान ऐसा है कि वो he is outside of the system, वो अपने कैलाश में बैठे हुए देख रहा है, ठीक है। बट पुरुष तत्व इन दोनों में सबसे, यही दो पुरुषोत्तम है। पुरुषोत्तम मीन्स पुरुष में सबसे उत्तम पुरुष, के ऊपर कोई नहीं है।
फर्क क्या है दोनों में?
ये तो सबसे पहला फ़र्क है कि एक तो ट्रू नेचर जो है भगवान शंकर भगवान का, वो थोड़ा सा जैसे कि he is like a little out of the system, वो डायरेक्टली आना नहीं चाहते हैं यहाँ पे। और ये आइकोनोग्राफी से भी वही दिखता है हम लोगों को। आइकोनोग्राफी में चित्र जो भगवान का, उनका जो नेचर और जो आइडिया आता है, जैसे कि कैलाश में बैठे रहते हैं, कोपिन पहन के बैठे रहते हैं, इतना ठंड में बैठे रहते हैं, तपस्या किए जा रहे हैं, या स्मशान में बैठे रहते हैं, ठीक है, जहाँ पे स्मशान क्या, जहाँ पे आपका लाइफ खत्म हो रहा है ना सब कुछ, वहाँ पे कुछ नहीं है, तो वहाँ पे वो बैठे रहते हैं। जब पूरा सोसाइटी के बाहर जो जगह है वहाँ पे वो बैठना पसंद करते हैं। और विष्णु जो है वो अवतारित होते हैं धर्म का रक्षा के लिए, जहाँ पे धर्म अधर्म ज़्यादा हो जाता है, he will come and he will set the balance back. ये पहला डिफरेंस है। और एक बहुत क्रूशियल डिफरेंस है शंकर भगवान और विष्णु भगवान के इसमें कि शंकर भगवान सिस्टम से बाहर रहते हैं एक तरह से, जैसे मैं बताया कि उन स्मशान में बैठे रहते हैं या तो हिमालय के ऊपर कोपिन पहन के उतना ठंड में, वो उनसे ज़्यादा तपस्या करने का क्षमता किसमें नहीं है, किसी में नहीं है। और उनका ये जो पूरा तंत्र साधना वगैरह सब उन्हीं का then है दुनिया में, वही उन्हीं ने वो सब आइडियाज़ जो है, वो जो नॉलेज है वो पृथ्वी में दिया है लोगों के लिए, ताकि उस लोगों को फ़ायदा हो कलयुग में और आगे के इसमें। एक ये है। दूसरा है कि उनका तपस्या जो भी करता है, अगर उनको प्रसन्न किया जा सकता है तो चाहे आप पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो फंडामेंटली, फिर भी वो आपको ब्लेसिंग दे देंगे।
bholenath.
bholenath एक तरह से, ठीक है, एक तरह से। हाँ, इसमें इंटरेस्टिंग ये है कि उनका वो समाधि में रहते हैं ट्वेंटी फोर बार सेवन, लेकिन हमारे तरह समाधि नहीं। एवरेज ह्यूमन बीइंग का समाधि ये होता है कि समाधि अवस्था में अगर ध्यान में चले जाते हो आप, तो पूरा दुनिया आपके लिए ख़त्म हो जाएगा, आपका शरीर भी ख़त्म हो जाएगा। एक अलग अवस्था है और उसमें आप एंट्री ले लेते हो तो उसके बाद घंटों घंटों आप बैठे रहो, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। अलग अलग होता है लोगों को जिसका जिन्होंने ये एक्सपीरियंस किया है, लेकिन उनका समाधि अलग है। वो भी एकदम डेप्थ में जाते हैं, लेकिन इज़ अवेयर ऑफ एवरीथिंग. पूरा दुनिया में क्या हो रहा है सब चीज़ के बारे में उनका नॉलेज है। इस भगवान है, शंकर भगवान है, लेकिन कोई भी कुछ मांगते हैं, असुर भी मांगते हैं तो वो ब्लेसिंग दे देते हैं। और इनफैक्ट मेनी स्टोरीज शास्त्र में ऐसा भी आता है कि वो कहीं ना कहीं किसी को ब्लेसिंग दे दिए, उसके बाद वही ब्लेसिंग से वो बहुत पावरफुल हो जाता है, सबको डिफीट कर देता है, करके वो हज़ारों साल तक वो रेन कर रहा है, सब देवताओं को उसने डिफीट कर दिया, जो नॉर्मल देवता है, जो इंद्र वगैरह इत्यादि सबको डिफीट करके फिर धीरे धीरे उसको लगता है कि बहुत ईगो हो गया कि मैं तो I am अनकॉन्करेबल, और फिर जाके कुछ एक ऐसा गलती करता है ताकि खुद शंकर भगवान को या जो ये त्रिमूर्ति शंकर भगवान, विष्णु भगवान या भगवती, इन तीनों को आना पड़ता है फील्ड में, और फिर असुर का संहार हो जाता है, ठीक है, डेथ। ये विष्णु भगवान का है कि मोर और लेस वो कभी असुरों को वरदान नहीं देते हैं।
जो वो इसीलिए एक कारण भी है कि धर्म का प्रधान देवता एक तरह से माना जाए तो ज़्यादा पॉपुलैरिटी में भी, और पॉपुलैरिटी की बात नहीं कर रहा हूँ, ये फिर गलत लोग मीनिंग इसमें ले लेगा, वो शैव विष्णु फाइटिंग में नहीं जाना है।
<laughs>
I admire both of them very much and but वो uh, उनका ब्लेसिंग नॉर्मली अधर्म जिसका है उसमें नहीं आता है, ठीक है।
ji. हम्म।
जो अधर्म के रास्ते में है या कहीं भी अंदर वाइब्रेशन है अधर्म का, उनको ब्लेसिंग नहीं देते हैं। And is very intelligent in giving the blessings and he is a master. Vishnu, Bhagwan Vishnu is a master in destroying asuras. उनका हम लोग एक थोड़ा सा इमेज बना दिया है भगवान कृष्ण का कि वो रासलीला में है। रासलीला तो एक तत्व है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, इसको आम जनता के लिए नहीं है वो चीज़। वो जो साधक है उस स्तर में जाता है उसमें होता है। वो एक शक्ति आपके दिमाग में चला जाएगा ना, आपके शरीर के अंदर सब नदी they will start dancing, it is like the gopis, और वो एकदम ब्लिस है, अलग चीज़ होता है। लेकिन वो कभी असुरों को नहीं देते, नेगेटिव चीज़ों को कभी नहीं देते, असुर को संहार करते। और वर्ल्ड में, in the world of human beings, उसमें अगर आपको स्पिरिचुअल परिवर्तन लाना है तो कहीं ना कहीं चाहे कोई भी किसी का भी पूजा करे, कहीं ना कहीं विष्णु का ब्लेसिंग, विष्णु भगवान का ब्लेसिंग एकदम मैंडेटरी है। बिना इसके आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ही is, he is उनका और, और एक नाम है narayan. narayan शब्द में ही इसका आंसर है, नर प्लस आयन। आयन मीन्स जो पाथ है, नर means human being. Human being को जिस रास्ते से जाना है उसी रास्ते का गोल है narayan, एक तरह से, ठीक है। तो और स्पिरिचुअल एंगल में देखा जाए, इंटरनल spirituality में देखा जाए tantra के हिसाब से, तो विष्णु भगवान का जो एक्चुअल साधना, उनका जो उनका जो एक्सपीरियंस है, एक व्यक्ति को तभी आता है जब kundalini अनाहत और ऊपर जाता है, उसके पहले नहीं आएगा। अर्थात आपके जो नीचे वाला चक्र है ना, ये तीन का पहले मूलाधार है, स्वाधिष्ठान है, मणिपुर है, सब गड़बड़ इसी में है। अच्छा भी बुरा भी सब है, जितना असुर से लेके जितना ये है सब, everything is in this three, ठीक है। तो वो तो उस तीनों में तो देते ही नहीं है ब्लेसिंग। आप ये ट्रांसेंड करके ऊपर अनाहत तक पहुंचेंगे, then only you have direct communion with him. वो he is going to come, आपके जीवन में आएंगे और फिर वो आपका स्पिरिचुअल प्रोग्रेस होता रहेगा। बेसिकली आदमी को संत बना देगा, एकदम सिंपल बात है। वो यही चाहते हैं। वो अगर किसी के लाइफ में आए ना तो ऐसा अवस्था करेगा कि बाद में आपके पास कुछ नहीं रहेगा सिवाय उनके। That is his philosophy in life. वो एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड। तो मेरे मुझे एग्जाम पास होना है, ये होना है, वो होना है, अच्छी बात है, आपका ग्रह दशा अच्छा होगा, पास हो जाएंगे, लेकिन उनको फर्क नहीं पड़ता ये सब चीज़ से। That is one thing. और उनके अवतार का जो पूजा होता है वो ज़्यादा जल्दी रिजल्ट देता है। पाराविष्णु जिसको कहा जाता है वैष्णव तत्व में, जो हाईएस्ट फॉर्म ऑफ विष्णु, उनका सिद्धि मिलना असंभव है।
क्योंकि वो आएंगे ही नहीं जब तक वो एक व्यक्ति के लिए नहीं है। वो जहाँ पे धर्म अधर्म का बैलेंस एकदम बिगड़ गया तभी वो अवतारित होंगे। और वो उस समय पे कोई कॉल करे या ना करे कुछ फर्क नहीं पड़ता। और गीता में यही भगवान बोल रहे हैं कि जब sadhu लोग जो है उनको त्रास दिया जाता है, उनका उनका प्रॉब्लम, अधर्म उनके ऊपर ज़्यादा पावरफुल हो जाता है, एक एक ओवरऑल बैलेंस बिगड़ गया, एक आध जन के लिए नहीं, पूरा वर्ल्ड में। दैट इज व्हेन वो आप फिर बुलाइए ना बुलाइए वो आएंगे ही, और आके पूरा चीज़ जो है पूरा रेवोल्यूशन कर देंगे।
हम्म। Okay. राम जी की तांत्रिक पूजा होती है,
तांत्रिक पूजा इन द सेंस कि तंत्र में उनका मंत्र है, हनुमान जी का है, कृष्ण का है, कृष्ण भगवान का है, राधा का है, सब है, श्री राम का भी है, एकदम है, बहुत सारे मंत्र है, तांत्रिक मंत्र है, तांत्रिक मंत्र।
श्री राम का है। ओके,
लेकिन हाँ, ये जो है पूजा दक्षिणाचार पद्धति में होगा। दक्षिणाचार मतलब तंत्र में दो बेसिक आचार है, वामाचार जहाँ पे आप पंचमकर आप लाते हो, मीट वगैरह इत्यादि, वो सब नहीं आएगा इस पूजा में। वामा दक्षिणाचार में जहाँ पे आप ये सब नहीं यूज होता है, बाकी तंत्र के बाकी सब चीज़ अलाउड है, मंत्र वगैरह, न्यास इत्यादि, बैठने का तरीका, आचमन सब कुछ है, सिर्फ वो आ, आ, मीट, अल्कोहल ये सब चीज़ यूज़ नहीं होगा। उस पद्धति में आप राम, भगवान राम का पूजा कर सकते हो और बहुत बढ़िया रिजल्ट आता है। वो मंत्र आप कोई करता है लेकिन लाखों जप करना पड़ता है उसका।
आप कह सकते हो मंत्र कि नहीं?
नहीं मैं, मैं नहीं बताऊंगा, बट एक बार मैंने किया था उनका, it is very beautiful, it is extremely powerful.
नहीं कहना। Okay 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 um
ऐसे भी आप अगर कुछ ना जानते ना, उनका पूजा तो एक तरह से उतना कठिन भी नहीं है। तंत्र छोड़ दिए, तंत्र तो एक ये हो गया मंत्र का ये इत्यादि। जैसे अगर कोई सिर्फ राम नाम ही जप करता रहता है, और बट यही है कि इंटेंसिटी करना पड़ेगा, पाँच मिनट दिन में करने से कुछ नहीं होने वाला है। आप अगेन, क्योंकि योर Podcast हजारों लाखों लोग देखते हैं, तो अपना बेस्ट है कि कोई गुरु या मेंटर से पहले पूछ लो, क्योंकि सबका स्तर एक नहीं है। जो मैं बता रहा हूँ एक लेवल के लिए है, जो जिनको वो लेवल नहीं है वो अगर कोशिश करे तो शायद कर नहीं पाए या कुछ ये इत्यादि। तो कोई अगर वैष्णव साधना बहुत इंटेंसली कर रहा है, उनमें वो कैपेसिटी है, तो तीन चार दिन अगर कोई अपने आप को यू क्लोज योरसेल्फ, ठीक है, या सात दिन आठ दिन एक हफ्ता किसी से मिलना नहीं है, खाना एकदम सात्विक, सात्विक मतलब लाइट, वो वेजिटेरियन भी नहीं, मैं बोल रहा हूँ कि वो जैसे प्रसाद है नैवेद्यम टाइप का खाना होता है ना, वो एकदम लाइटेस्ट ऑफ द फूड, और ज़्यादा से ज़्यादा आपका स्टमक हाफ या थ्री फोर्थ से ज़्यादा नहीं भरा होना चाहिए। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बाय द वे. खाने में बहुत लोगों का लगता है कि वेज नॉन वेज का वो तो अपना जगह है, ज़्यादा इंपॉर्टेंस ये होता है कि खाना आप कम खाइए, जितना आपका अगर साधना करना है, जितना आपका पेट भरता है ना उसका हाफ या थ्री फोर्थ से ज़्यादा नहीं। पहला तीन चार दिन प्रॉब्लम होगा, उसके बाद एडजस्ट हो जाएगा। बेसिकली जितना आपका साधना गहराई में जाएगा खाना कम होता जाएगा, ये पहला नियम है, क्योंकि एनर्जी आपको प्राणिक शक्ति और मंत्र से आ रहा है, आपको खाना नहीं खाने का ज़रूरत है, ठीक है।
जी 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 जी।
ये एकदम सबको, ये तो एनीबडी हु ट्राइज देखेगा सबको, कोई भी देवता का आप कीजिए। तो सेवन डेज आप किसी से मत मिलिए, ब्रह्मचर्य रखना है, इंपॉर्टेंट है बहुत। खाना एकदम कम खाइए, बाकी किसी से मुलाकात नहीं करना है, और राम नाम, सिर्फ राम नाम जप करते रहिए, hours and hours. It is a अलग ही feeling, it's a different feeling.
ये वीडियो से आपने कुछ सीखा ना, बाकी के वीडियोस भी देखिए, बहुत तगड़े वीडियोस होते हैं TRS clips hindi पर। आपको बस चैनल को एक्सप्लोर करना है, ये वाली प्लेलिस्ट देख लीजिए, आपके लिए बनाई है दोस्त।